Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys, आज हम बात करेंगे जो लहसुन होता है, अगर उसको शहद में मिला के खाएंगे तो कितना benefits मिलेगा, या आपका इरेक्टाइल डिसफंक्शन होगा, या टाइमिंग की कमी होगी, या आपके अंदरूनी ताकत में कुछ और भी दिक्कत होगी, तो उसमें कितना इम्प्रूवमेंट मिलेगा, कितना फ़ायदा मिलेगा, इसके बारे में पूरा बताऊंगा। बाकी मैं बताऊंगा शहद जो किस तरह से काम करता है या शहद जो किन चीज़ों को ठीक करता है। तो वीडियो को लास्ट से देखिए, लास्ट से देखें तो आपको पूरी बात अच्छे से समझ में आ जाएगी। चलिए गाइस, बिना देरी के शुरू करते हैं वीडियो। गाइस, आज जो हम बात कर रहे हैं लहसुन को शहद के साथ में मिलाकर खाएंगे तो कितना benefits मिलेगा। तो सबसे पहले लहसुन के बारे में जानते हैं, इसके अंदर क्या-क्या पड़ा होता है। तो लहसुन के अंदर होता है प्रोटीन होता है, कार्ब्स फैट होते हैं, विटामिन ए होता है, vitamin B, vitamin C, iron, calcium, sulphuric acid और पोटेशियम होता है। साथ अगर शहद को ले रहे शहद की बात करें तो शहद में एंटी बैक्टीरियल एक्टिविटी होती है, यानी बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है उसको भी दूर करेगा। एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टी होती है, मतलब जो भी हानिकारक पदार्थ बॉडी में होते हैं तो उसको बाहर निकाल देता है। शहद की जो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी भी होती है, मतलब शरीर में सूजन वगैरह आती है तो उसको भी दूर करता है। अब इनके फ़ायदे की बात करें, अगर लहसुन और शहद को साथ में मिला के खाएंगे तो क्या-क्या फ़ायदे करेगा। जैसे कि बॉडी में एनर्जी को बढ़ा देगा, अगर वीकनेस होगी तो वीकनेस को दूर करेगा, बॉडी में ताकत को बढ़ा देगा। पुरुषों में प्राइवेट लाइफ से जुड़ी कोई भी समस्या होगी तो उसको दूर करेगा, जैसे टेस्टोस्टेरोन का लेवल अगर कम होगा तो उसको बढ़ा देगा, स्पर्म काउंट कम होगा तो स्पर्म काउंट को बढ़ा देगा। और शादीशुदा पुरुषों के लिए ये बहुत अच्छा होता है। शादीशुदा अगर जो पुरुष होते हैं लहसुन को शहद के साथ में खाएंगे तो उनका इरेक्टाइल डिसफंक्शन, बेड पर टाइमिंग और प्रीमेच्योर इजैकुलेशन जैसी दिक्कत जो कम हो जाएंगी और ये लंबे टाइम तक अगर खाएंगे तो। बाकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएगा, बीमार से लड़ने की ताकत जो होगी उसको भी बढ़ा देगा, मूड को अच्छा करेगा, चिड़चिड़ापन जो होगा वो कम हो जाएगा, कमज़ोरी वगैरह कम लगेगी, थकान वगैरह कम लगेगी। अब बात करें इसको कैसे लेना होता है। जैसे अगर लहसुन और शहद को आप किस तरह से ले सकते हैं, कि दो से तीन कलियाँ लेनी है तो उसे तीन कलियाँ लेने के बाद में उसको पीस लेना है। पीसने के बाद में एक चम्मच शहद लेना, उस शहद में मिक्स कर लेना है, फिर उसको खा लेना है। इस तरीके से अगर खाएंगे तो लहसुन का जो बैड टेस्ट होगा, जो अजीब सी टेस्ट आता है, जैसे खाया नहीं जाता है, अगर कच्चा लहसुन खाते हैं तो खा नहीं पाते हैं, तो वो भी नहीं आएगा और वो अच्छा लगेगा, खाने में भी अच्छा लगेगा, आसानी से खा लेंगे। बाकी इसके साथ में कुछ आपको परहेज़ रखना होगा, जैसे तली भुनी चीज़ें नहीं खानी होंगी और आपको ऐसी फैटी फूड्स वगैरह कम खाने होंगे, यानी जो ऑयली फूड्स होते हैं, समोसा, बर्गर, चाउमीन वगैरह, इनको कम से कम खाना होगा। बाकी इसके साथ अगर थोड़ी एक्सरसाइज करेंगे तो आपकी बॉडी के लिए डबल benefits मिलेगा। लहसुन और शहद तो आप खाएंगे ही, उसके साथ थोड़ा एक्सरसाइज करें, मॉर्निंग वॉक करें और जनरल रूटीन एक्सरसाइज का बनाएं, तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो ये गाइस मैंने बताया लहसुन और शहद को मिलाकर खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो आप सब गाइस आपको पूरा समझ में आ गया हो, समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के साथ मिलेंगे हम अगली वीडियो में।